हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 3-1 टैक आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप अपने यूट्यूब चैनल पे कॉम्मुनेटी टैप को कैसे अनेबल कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि कॉम्मुनेटी टैप को अनेबल करने के लिए आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लेट होने चाहिए उसके 2-3 दिन बाद यूट्यूब की तरफ से आपके चैनल पे कॉम्मुनेटी टैप को अनेबल कर दिया जाता है अगर आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कम्प्लीट हो चुके हैं और फिर भी कॉमुनिटिक टैब अनेबल नहीं हुआ है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक चोटा सा स्टेब बताऊंगा जिसके करने के बाद आपके चैनल पे कॉमुनिटिक टैब दो-तिन दिन में एनेबल हो जाएगा अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको उसी स्टेप को दुबारा फोलो करना है तो वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखना और अगर आप यह अपने मोबाइल फोन से करना चाते हैं तो मोबाइल फोन पे आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और उसमें डेक्स्टोप साइट को ओपन कर लेना है और फिर इनी स्टेप्स को पोलो करना है जो मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी चैनल पर आप न्यू है पहली बार देख रहे हैं मेरी चैनल को तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरी नहीं नहीं वीडियो की नॉटिफिकेशन मिलती रहें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने लेप्टोप की स्क्रीन के उपर इसमें सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है जैसा मैं आप देख सकते हैं मैंने किया हुआ है इसमें यहां पर आपको सबसे पहले टाइप करना है www.youtube.com और आपको अपने इसमें जीमेल एकाउंट से साइन इन कर लेना है अपने यूट्यूब चैनल में जैसे आप देख सकते हैं आपर राइट कॉर्णर में मैंने किया हुआ है इसलिए मेरा आइकन यहां पर दिख फ़रलए यहां पर आना है यह जो नीचे आपको सेंड फीडबैक का यह उप्शन दिखाई दे रहा I इसके उपर क्लिक करना है आपको और इस पर आपको YouTube को एक mail send करना है तो आपको इसमें क्या लिखना है वो मैं आपको बता देता हूं यहां पर आपको लिखना है डियर YouTube टीम यूट्यूब टीम के बाद आपको यहां पर नीचे लिखना है आई हैड आई हैड कम्पलेटेड वन थाउसंड सब्सक्राइबर्स I have लिखेंगे I have completed 1000 subscribers on my YouTube channel but my community tab is not enabled so please kindly solve this issue as soon as possible इस तरीके से आपको यह लिखना है आपे उसके बार नीचे आपको यहाँ पे लिखना है थैंक यू, थैंकिंग यू, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे लिखना है अपना नेम, उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है चैनल का नेम, चैनल नेम और यहाँ पे आपको अपने चैनल का लिंक यह तीनों चीजे आपको यहाँ पे लिखनी है आगे उसके बाद आपको यह जब आप लिख देंगे यह तीनों चीज़े ऐसे लिखनी है आपको उसके बाद आपको इसमें यह जो पॉर्शन आपको दिखाए देरा है स्क्रीन शोट लेने का इसमें आपको वो स्क्रीन शोट लेना है जो जहां पर आपके सब्सक्राइबर दिखा करना है जहां पर आपके subscriber दिख रहा है उस वाले को आपको select करके done कर देना है तो यहां पर आजाएगा और उसके बाद आपको send पर क्लिक कर देना है मैं अभी send पर क्लिक नहीं कर रहा क्योंकि मेरे already community tab enable हो रखा मुझे यह प्रोब्लम नहीं आई है तो यह जब आप कर देंगे तो आपके दो-तिन दिन में आपका कॉम्मिनेटरी टैब जो है वह अनेबल हो जाएगा और अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको इसी स्टैब को दुबारा फोलो करना है दो-तिन दिन के बाद तो डेफिनेटली आपका यह प्रोब्लम जो है वह सोल्व हो जाएगी और आपके चैनल पर कॉम्मिनेटरी टैब नेबल हो जाएगा मैं आपको अपने चैनल पर दिखा देता हूं निव टैब लिना है यूट्यूब डॉट कॉम पर जाएंगे उसके बाद इस आइकन पर क्ल मेराशन अनेबल हुआ है तो आप देख सकते हैं यहां पर आप वीडियोग्मिनेटरी की डाल सकते हैं तो यह इनेबल के बाद आपको यह जहाँ ही लिल जाती है और इस तरल्प एक पर आपने चैनल पर आप PB कॉमनेटी टैप को नेबल कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइस जरूर करें ज्याद से ज्याद से शेयर करें थैंक यू